देपालपूर पसु मंडी देख रहे हैं आप प्रत्यक मंगलवार को जो मंडी पड़ती है और जहां से आपको इन बेंसों की किमत दूद और लेक्टेशन पुरी जानकारी देंगे बने रहे हैं अन्तक वीडियो देखें आप दोस्तों यह हमारी सेकंड वीडियो आज मंगल वार 16 अगस्त 2022 की दूसरी वीडियो लेकर आएं और देपालपूर पसु मंडी इंदोर जिले में लगती है और मध्यप्रदेश की सबसे अच्छी विश्वसनी मंडी है जहां अच्छी भेंस गाई मिलते हैं तो इस भेंस को हमने कवर कराए सिंगों की बनावड देख किये और फिट पुट्ठा पूच नीचे तक घिसाती हुई तो जानते हैं हम और कौन से ब्यांत की वहां यह दूसरे दूसरे में दूद किता देगी साथ साड़े साथ नीचे कित्ते दिन का बच्चा जनी हुई है ना चार पांच दिन का है क्या मांग रखिये अपनने इसकी एक लाग दो हजार एक लाग दो हजार एक लाग दो हजार मांग रखिये और यह देख लीजिए पीछे से बहुत चांदार अच्छा अडर है और दोस्तों घबराय नहीं करीब नब्बे क्या स्पास हो सकती है वेंश और अगरवाल जी 37 सेट गासी सेट इंदोर वाले की वेंश देख रहे हैं आप इस वीडियो के माध्यम से तो सटिक जानकारी देते हम पूरे मध्य प्रदेश में आप लोगों को घर बेठे ऐसी सुविदा मिलती है अलग-अलग जीले की हर पसुमंडी हम आपके पास लाइव दिखाते हैं तो उसके बदले आपसे कुछ चार्ज किराया लिया जाएगा उसका किराया यह है कि नीचे एक लाल सेस्क्राइब का बटन दिया गया है उसे प्रेस करें और पास में ही घंटी का बटन दिया गया है उस पर भी प्रेस करें तो हमारी सबी वीडियो आप लोगों तक पहुँचेगी और और भी कोल सी पसिव मंडी आप देखना चाहते हैं तो जरूर हमें बताए और पूरा आपका नाम पता इड्रेस मोबाइल नंबर दीजिए और मंडी कहां लगती है उसकी भी सुचना दीजिए आप इनकी अगली बैंस एक और हम कवर कर रहे हैं अच्छी देख लीजिए आप सिंगों की बनावत टॉप मुरा बैंस जो असली मुरा की पेचान होती है और फुस्ते हैं कहां की बेंस है तो जानेंगे पुरी जानकारी देंगे पीट पुट्टा देख लीजिए आप गुमा के लाए है वापिस भाई साप कौन से व्यात की बेंस है तिसरे में दूद्ध खित्ता निकाल देगे गनुमान टाइम का कित्ते दिन की जनी हुई पांच रोच की जनी हुई बेंस देख रहे हैं ग्राक सामने खड़ें भाईया आज कित्ती बेंस है अपने पास टोटल आए आज 35 लाएत है विकी अभी दस बेंस बिक गई है कौन से जंगल की अपनी बेंस हर्याना और मारवार दोनों जंगल की हैं तो अच्छी बेंस खरीदने के लिए आप एक बार आप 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 अग्रेवाल जी जो इंदोर से हैं उनसे जरूर संपर्क करें आप 37 सेट गासी सेट तो कॉंटेक्ट नमबर भाया एक बार नमबर दीजिए इस नमबर पर संपर्क कर ले जब भी बेंस खरीदने का विचार हैं तो आगे बढ़ते हैं और अन्य बेंसों की भी जानकारी आप लोगों तक सेयर करेंगे तो बने रही है वीडियो देखते रही है यह देखिए ऐसी हालत में आप लोगों तक वीडियो सेयर कर रहे हैं फिर भी अच्छे से अच्छा कवर करेंगे और इस बेंस की जानकारी लेते हैं हम जो भाई साब गुमा के दिखा रहे हैं आप यह बेंस छोड़ो यार एक बार हो किसकी है यह जो की हमारे देपालपूर तेसिल के सबसे फेमस डाक साब नमस्कार चाब जो चेक कर रहे हैं क्या वुखार चेक कर रहे हो तो जब भी सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे देपालपूर तेसिल के सबसे फेमस नामी डाक साब हैं और अच्छा इलाज करते हैं और किसानों की सेवा करते हैं कि आधी रात में भी उपलब्द जब भी बुलाएंगे आप पहुंचेंगे डाक साब तो यह फर्स्टे वाली बेंस हम कवर कर रहे हैं और आप लोगों तक सेयर कर रहे हैं अच्छी बेंस लगी में को क्योंकि साथ सेकंड लेक्टेशन में हैं और देख लीजिए क्या सिंगों की बनावाट छोटे-छोटे सिंग है अच्छी हाइट है और पिट-पुठ्था देख लीजिए आप अडर क्वालिटी भाईस आप कौन से व्यात्म होगी है यह दूसरे व्यात्में दूसरे व्यात्में दूद कितना लगा देगी है खनुमां दूदे देगी दस लिटर दूसक्ता है जैनी हुए ना यह बच् यह बच्चा है कौन सो जंगल की बोला इसको नागोर की किती वेस लाया जाए जाए नोदेश सेल हो गई मतलब है ना इसका क्या रख रहे है पन इसके मांगने पेसट है देने की देने की मांद सम्माण करते है ठीक है वह या तो जब भी अच्छी दुदारू सस्ती भेस ब बेटमा से हो बेटमा देपालपूर तेसिल से हैं आपका कॉंटेक्ट नंबर इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं आप देपालपूर पशुहाट से अगर बेंस खरीदना चाहते हैं तो जिते अन्बिया बेंस दिखा रहे हैं कहां की है बेस नागर की है जो पालेग जिए गादर देगाग बेश्का जो पर लोग में तो गया थे तो पालेगोर इस खरीदीश उसक्षाइबस, लग जिए भालेगोर tak । कि आपकाच्चु जला आप एक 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 नागोर की में दिखाने आपको देशी क्रॉस ब्रीड में है और प्यूर मुर्रा नहीं है ने वे दूद कि तो देगा कीमत के रख रहे हैं और इसके और आगे बढ़ते हैं दोस्तों और बारीज ज्यादा है इस कारण वीडियो में सही से नहीं बना पा रहा हूँ तो जैसे भी आज वीडियो पहुँचे आप देख लीजिए क्योंकि रेनकोट और छाता कीचर केमरा और मेरा संतूलन सब कुछ में को बना के चलना है तो इन बेसों की जानकारी देंगे यह भेंस खुलवाते हैं अब बाओ जी कहां की है भेंस यह खुलवा रहे हैं दोनों भेंस खुल दिये देख लीजिया दो साफुल दो दिया nut stör अपक्या गले हुल मेरा हाज अपक्या है तो बहिए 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 यह कम लिए जालोर जिले की जालोर जिले की वेंज देख रहे हैं आप और यह देख लीजिए सिंगों की बनावट टाफ है और इस वेंज का लाइव सोधा हो रहा है देख लीजिए आप और यह लाइव सोधा इस तरह से होता है एक अच्छी मेंस हैं कि अज़ए आड़ क्वालिटी देख लीजिए आप बाओ जी कही मंगी रहा बाओ जी कही मंग कही रहा है का इसो ठीके बाओ जी कित्ती बेंज अपना पास सब यह 10-12 बेंज हैं इनकी और बजट में वो सकती है 60 तक यह देख लीजी आप देपालपूर पशुहाट पर्टिक मंगलवार को लगने वाली मंडी और दो बेंज खोल के दिखा रहे हैं दादा बाओ जी भाई साप जो भी है अच्ची बेसे हैं ग्राक सामने खड़े हैं और यह सोदा हो रहा है बेस का पुस्ते हैं तर बाओ जी कित्तों कित्तों दूदे दोई का पास? अटाट किलो हैं कई मांगे हैं मांगे हैं इनकी दोई की कई मांगे मांगे हैं दो चालिस एक बीस बीस करीब नब्बे पिंचाड़नों के असपास होगी हैं दिरे दिरे इस कीचड से आगे बढ़ते हुए हम और सबी चीज का ध्यान रख रहे हैं आप लोगों को भी वीडियो दिखाना हमें वीडियो बनाना और कीचड धक्का मुकी सबी चीज बारीश सब कुछ है यहां पर ग्राक मिलने वाले दोस्त सस्क्राइबर तो सबी का ध्यान रखना पड़ता है हमें अब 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 जी ले ली गई किता में पिचोत्तर में पिचोत्तर में सेल हो गई है और जा रही है बेस लोडिंग होने के लिए और भीड इतनी है कि दोस्तों वीडियो बनाना बड़ा मुस्किल है बारीश यह चाता देख लीजिए मेरे उपर यह किचड देख लीजिए और एक हाथ में केमरा चाता रेंकोट सब कुछ है और दूर दूर आप लोगों तक दोस्तों एक छोटा सा निवेदन है कि चाहे 200 किलोमेटर मंडियों या 400 हर दिन आप लोगों को हम अपडेट देते हैं तो हमें आप से यही आज बनी रहती हैं कि आप हमें सब्सक्राइब करेंगे जरूर सयोग करें सब्सक्राइब